हाई फ्रेंड्स वेलकम बैक मैं हूँ डॉक्टर राजेश्री सेनापती आज हम डिसकस करेंगे कि प्रेगनसी में कितने नींद जरूरी है और कौन से पोजिशन में लेनी चाहिए यूजरी प्रेगनसी में प्रेशन की नींद बहुत डिस्टब होती है क्योंकि प्रेशन में शारीरिक बदलावाते हैं हर्मनल बदलावाते हैं प्रेशन हमेशा स्ट्रेस में रहता है एंग्जैटी में रहता है कि डिलोरी कैसे होगी बच्चा कैसे रहेगा उसमें फैमिली होता है financial pressure होता है इस सब मुझा से पेशंट की निन बहुत अ depot होती है प्यशंट को नीन नहीं आती पेशंट के लिए कम से कम साथ या आठ घंटा राप में सोना जरूरी है और दुपर को एटलेस्क एक या दो घंटा रेसले न जरूरी है जल्दी नीन आने के लिए हमेशा हमें जल्दी उठना चाहिए जल्दी उठने के बाद हलका सा एक्सरसाइज करना चाहिए रात में भी खाना खाने के बाद थोड़ तहलना चाहिए रात में एक ग्लास वाम मिल्क लेना चाहिए उससे भी नीन आसान होती है सोने के पहले एटलिस आदा घंडे तक टीवी, मोबाइल, वाटसअप यह सब चीज नहीं देखनी चाहिए हमें वेडरूम में एक एक मास्फियर क्रेट करना चाहिए जैसे के लाइट दिम करना, सॉफ्ट मुजिक लगाना या आजकर फ्रेग्नेंस वाली कैंडल्स आती है, वो लिट अप करके एक दव अच्छा अट्मासफियर क्रेट करना इसे पेशन को नीद आने के लिए असान होता है आजकर यूट्यूग में नीद के लिए अच्छे मेडिटेक्शिंस के साउंड्स है, साउंड्वेव्स के मुजिक बहुत अच्छे सुद्निंग होते है, इसे भी पेशन को नीद अच्छे तरह से आ सकती है पेशन को सोने के लिए कौन सी पोजिशन लेनी चाहिए, यूजरी पहले तीन मेहने में पेशन अपनी कमफोडेबल पोजिशन ले सकता है क्योंकि तब तक यूट्रस अब्डमिल ओगन नहीं बन था, लेकिन जैसे प्रेग्नसी एडवांस होती है, लेटर पार्ट अफ प्रेग्नसी में पेशन ने यूजरी लेफ साइड करवट लेके सोना प्रेशन के लिए अच्छा होता है क्योंकि जब पेशन सिधा सोता है, यूट्रस बढ़ जाता है, बच्चे का वजन बढ़ जाता है, मा का भी वजन बढ़ जाता है, उसका सारा प्रेशर अपने स्पाहिन पे आता है, उसे अपनी कमर दरज जादा होती है दुसा पॉइंट ऐसा है कि अपने जो ब्लेड वेसल होती है उसके उपर भी बच्चे का और यूट्रस का वज़न गिर कर मा का ब्लेड प्रिशर बढ़ सकता है और बच्चे को ब्लेड सप्लाई कम हो सकता है कर इस वक्क पेशंट यदी लेफ कर वट लेता है तो स्पाइन का और अपने मेजर ब्लेड वेसल का उच्चे उच्छा वता है बच्चे को ऑक्सिजन सप्लाई जादा होता है मा को पेट दरद या कमर दरद कम होती है तो यह सबसे बेस पोजिशन मा के लिए है लेफ साइड क प्रवत लेके सोना लेफ लाटरल पोजिशन जैसे प्रेगनेंसी आखरे नौ मेने में जाती है या पेशन्ट ट्विंस प्रेगनेंसी होती है या हाइड्रामियास मतलब यूटरस के अंदर पानी ज्यादा होना यूटरस बहुत डिस्टिन होना पेट बहुत बढ़ जाना ऐस इसे करनिशन जब मा को होती है तब मां ना सिध्र से सु सकती है ना left lateral position में बहुत पोजिशन में सो सकती है इस वक्त पेशन ने पराप्ट-ब पोजिशन लेना चाहिए मतलब थोड़ा head raisओ के सुना चाहिए बैक में पिलो लेके support देना चाहिए इसवां पेशन को ब्र्दि पर्टीन की मात्रा कम हो और खुन की मात्रा कम हो या पेशेन का ब्लड प्रेश बढ़ता है । कि नामल प्रेग्मेंसी में भी कभी कभी में पेर में वो जलीं होती है और भी दरध होता है इस वाप प Garlic मुसाइज करना चाहिये पेर के नीचे दो पिलो रखकर पेर थोड़े उपर की पूजिशन में रखकर सोना अच्छा होता है जिससे पेर की स्वेलिंग कम हो जाती है आप याद रखिए आपको नीन के लिए बहुत खैल रखना है क्योंकि डॉक्टर आपको नीन के लिए कोई भी मेडिसेन या पिल न थैंक यू सो मुझ